नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand me 50000 पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ, मैट्रिक इंटर की अनिवार्यता खत्म। राज्य सरकार ने एक दर्जन से अधिक नियुक्ति नियमावली में से उस प्रावधान को हटा लिया है जिसमें नियुक्ति हेतु अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand के स्कूल कॉलेजों से मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया गया था। इससे लगभग बीस हजार पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इन पदों पर दो माह में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। बता दें, एक दर्जन नियुक्ति नियमावलियां पाइपलाइन में है जिसमें उक्त प्रावधान हटाने की कार्रवाई की जा रही है। इसमें से कुछ नियमावलियां कार्मिक या विधि विभाग में से हैं तो कुछ नियमावलियां कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेज दी गई है। इन नियमावलियों में संशोधन से लगभग पचास हजार और पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। इसमें प्रथम चरण में सहायक आचार्य के लगभग पच्चीस हजार पदों पर होने वाली नियुक्ति भी सम्मिलित है। दरअसल राज्य सरकार ने पूर्व में नियोजन नीति में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति में स्थानीय युवाओं को प्राथमिकता देने के लिए Jharkhand के शैक्षणिक संस्थानों से मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया था। Jharkhand के किसानों के खाते में चौदहवीं किस्त जल्द। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभुकों को चौदहवीं किस्त का बेसब्री से इंतजार है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो मई के अंतिम सप्ताह में पंजीकृत किसानों के खाते में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो हजार रुपये की किस्त ट्रांसफर कर सकते हैं। 26 से 31 मई के बीच किसानों के खाते में चौदहवीं किस्त आ सकती है। हालांकि इस पर आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। Jharkhand के किसानों के खाते में भी उसी दिन पैसे आ जाएंगे। बता दें, Jharkhand में इकतीस लाख एक हजार छः सौ चार किसान पीएम किसान योजना के तहत पंजीकृत हैं। बता दें कि कृषि मंत्रालय की ओर से अभी तक पीएम किसान की तेरहवीं किस्त की राशि मिली है। jac board दसवीं बारहवीं रिजल्ट 20 मई तक। सीबीएसई मैट्रिक और इंटर बोर्ड रिजल्ट के रिजल्ट की घोषणा हो चुके। इसके साथ ही Jharkhand बोर्ड यानी Jharkhand अधिविद्य परिषद की ओर से आयोजित मैट्रिक और इंटर की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की धड़कनें भी तेज हो गई है। उनका भी रिजल्ट बहुत जल्द जारी होगा। सूत्र बता रहे हैं कि 20 मई को ही jac board दसवीं के साथ साथ बारहवीं के साइंस का रिजल्ट भी आ जाएगा। बता दें, Jharkhand बोर्ड अपने आधिकारिक वेबसाइट पर मैट्रिक और इंटर साइंस का रिजल्ट एक ही दिन जारी करेगा। सूत्र बता रहे हैं कि Jharkhand jac board अपने विद्यार्थियों का परिणाम 20 मई को जारी कर सकता है। कॉपी की जांच पूरी हो चुकी है, रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया भी चल रही है। बताया जा रहा है कि इस बार रिकॉर्ड समय में कॉपी की जांच पूरी कर ली गई है। गर्मी छुट्टी में कटौती को लेकर प्राध्यापकों ने किया विरोध। छोटे हो या बड़े, अपनी गर्मी की छुट्टियों का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में अगर छुट्टी कम कर दिया जाए तो फिर छुट्टी में काम का लोड बढ़ा दिया जाए तो परेशानी होना लाजमी है। बता दें, इन दिनों Jharkhand में शिक्षकों के साथ ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। दरअसल विश्वविद्यालय व कॉलेजों को प्राध्यापकों की गर्मी की छुट्टी में कटौती कर दी गई है, जिसके बाद से प्राध्यापकों ने आक्रोश जताया है।
प्राध्यापकों का कहना है कि इस तरह गर्मी छुट्टी की कटौती करना स्वीकार नहीं है। इस मामले को लेकर अखिल भारतीय राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ जल्द ही राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात करेंगे। जानकारी के अनुसार सभी विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों की ऑनलाइन बैठक में यह निर्णय लिया गया है। यह बैठक Jharkhand के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर प्रदीप कुमार सिंह की अध्यक्षता में की गई। साथ ही बैठक में कई प्राध्यापक शामिल थे। नमो क्रिकेट कैंप से तराशी जाएगी क्रिकेट की प्रतिभाएं। Ranchi के सांसद संजय सेठ द्वारा शनिवार को सांसद कार्यालय में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। इसमें सांसद संजय सेठ ने कहा है कि Ranchi में क्रिकेट की अपार संभावनाएं हैं। इन संभावनाओं को थोड़ा तराश कर और बेहतर किया जा सकता है। बता दें, Ranchi ने क्रिकेट जगत को महेंद्र सिंह धोनी जैसे सितारे दिए हैं। भविष्य में कई महेंद्र सिंह धोनी Ranchi में हो सकते हैं। थोड़ा सा मनोबल बढ़ाने की आवश्यकता है, थोड़े बेहतर प्रशिक्षण की आवश्यकता है। इसी उद्देश्य से 1 जून से 10 जून 2023 तक शारदा ग्लोबल स्कूल बुकरू में 10 दिवसीय नमो क्रिकेट कैंप का आयोजन किया गया है। मौके पर पूर्व रणजी खिलाड़ी प्रदीप खन्ना भी मौजूद थे। बता दें, सांसद संजय सेठ ने कहा है कि इस नमो क्रिकेट कैंप का संचालन बिहार Jharkhand के पूर्व रणजी खिलाड़ी प्रदीप खन्ना के मार्गदर्शन में संपन्न होगा। कर्नाटक में जीत पर झूमे Jharkhand के कांग्रेसी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की प्रचंड जीत पर Jharkhand प्रदेश कांग्रेस ने भी जमकर जश्न मनाया है। राजधानी Ranchi स्थित प्रदेश कांग्रेस के मुख्यालय में ढोल नगाड़े बजे, पटाखे फोड़े गए। कांग्रेस के नेता एवं कार्यकर्ता खुशी से झूम उठे। मौके पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि कर्नाटक की जनता ने 40% रिश्वतखोरी वाली भाजपा सरकार को शिकस्त दी है। राजेश ठाकुर ने कहा है कि कर्नाटक के चुनाव परिणाम ने राहुल गांधी के उस बयान को जिसमें उन्होंने कहा था कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलेंगे, को सच साबित कर दिया। नफरती एजेंडा लेकर मैदान में उतरी भाजपा को बुरी तरह शिकस्त मिली है। लगातार सभा और रोड शो करने के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बातों को जनता ने तरजीह नहीं दी है। सर्वजन पेंशन योजना के तहत सरकार दे रही है एक हजार रुपये प्रति माह। Jharkhand सरकार ने आर्थिक और शारीरिक रूप से कमजोर लोगों के लिए सर्वजन पेंशन योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत राज्य के सभी वृद्ध, विधवा, दिव्यांगजन, आदिम जनजाति और एचआईवी एड्स से पीड़ित लोगों को जोड़ने का लक्ष्य है। बता दें, राज्य सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट की माने तो अब तक सात लाख उनासी हजार एक सौ बयालीस लोगों को इस योजना से जोड़ा जा चुका है। इस योजना के तहत हर माह लाभुकों को एक हजार रुपये प्रति माह दिए जाते हैं। बता दें, यदि आप भी योजना का पात्र हैं तो आज हम आपको इसके पूरे प्रोसेस के बारे में बताते हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए सबसे पहले आपको सरकार के ऑफिशियल वेबसाइट झार सेवा dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाना होगा।
जनसुनवाई में ऑन द स्पॉट समाधान के लिए लोहरदगा पहुंचे मंत्री रामेश्वर। लोहरदगा जिले के कुड्डू प्रखंड परिसर के सभागार में शनिवार को स्थानीय विधायक सह मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में जनसुनवाई कार्यक्रम का आयोजन किया गया। जनसुनवाई में पहुंचे ग्रामीणों ने लिखित रूप से अपनी समस्याओं को मंत्री के समक्ष रखा तथा समाधान की मांग की है। मुख्य अतिथि मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि जनसुनवाई का उद्देश्य आम जन है सीधा संवाद तथा जनता की समस्याओं का ऑन द स्पॉट समाधान करना है। कांग्रेस पार्टी ने तय किया है कि कांग्रेस के मंत्री तथा विधायक अपने अपने क्षेत्र में प्रखंड से लेकर पंचायत स्तर तक जन सुनवाई कार्यक्रम का आयोजन करते हुए आम जनों की समस्याओं से अवगत होंगे तथा उसका समाधान भी करेंगे। राज्य सरकार बेहतर कार्य कर रही है। गरीबों की सरकार में गरीब तथा समाज के अंतिम पायदान पर बैठे आम जनों तक सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को पहुंचाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। बरसात से पहले माओवादियों के खिलाफ चलेगा बड़ा नक्सल ऑपरेशन। गुमला पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन भाकपा माओवादी के खिलाफ ऑपरेशन शुरू करने वाली है। इस ऑपरेशन में सीआरपीएफ 218 बटालियन के जवान भी शामिल रहेंगे। उग्रवादियों के खिलाफ शुरू होने वाले ऑपरेशन को लेकर शनिवार को गुमला एसपी व सीआरपीएफ 218 बटालियन गुमला के कमांडेंट ने रणनीति तय की है। बता दें, बरसात से पहले नक्सलियों के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन चलाने पर सहमति बनी है। एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने कहा है कि भाकपा माओवादियों के विरुद्ध सभी प्रकार के अभियान चलाने व गुमला जिला में शेष बचे नक्सलियों के विरुद्ध कार्रवाई करने के संबंध में चर्चा की गई। साथ ही भाकपा माओवादी द्वारा 15 मई को एक दिन संपूर्ण उत्तर भारत बंद के मामले में भी चर्चा की गई है। आदिवासियों को उजाड़ना बंद करो, प्रशासन को अल्टीमेटम। गिरिडीह में वन विभाग की ओर से आदिवासियों पर हो रही कार्रवाई के विरोध में आदिवासी संघर्ष मोर्चा, अखिल भारतीय किसान महासंघ तथा भाकपा माले ने मोर्चा खोल दिया है। प्रशासन को सख्त चेतावनी दी है कि आदिवासियों को उनकी जमीन से उजाड़ने की कोशिश बंद हो। अगर आदिवासियों के खिलाफ वन विभाग की कार्रवाई नहीं रुकी तो आंदोलन किया जाएगा। बता दें, आदिवासी संघर्ष मोर्चा, अखिल भारतीय किसान महासंघ तथा भाकपा माले की अगुवाई में शुक्रवार को एक शिष्टमंडल ने गिरिडीह के डीसी नमन प्रियेश लकड़ा से मुलाकात की है। छात्रा निवेदिता की जान लेने वाले आशिक ने खुद को मारी गोली। Jharkhand में अरगोड़ा थाना क्षेत्र स्थित पटेल पार्क के समीप प्रोफेसर की बेटी की हत्या करने वाले आरोपित अंकित ने शुक्रवार को आत्महत्या कर ली है। छात्रा निवेदिता से एक तरफा प्यार करने वाले सनकी आशिक अंकित ने खुद को एक गोली मारी है। पुलिस का कहना है कि छात्रा की हत्या करने के बाद आरोपित कोकर इलाके में आ गया था, जहां वह एक निर्माणाधीन मकान में था। शाम के वक्त लोगों को गोली चलने की आवाज़ आई तो मौके पर लोग पहुंचे। लोगों ने देखा कि युवक की मौत हो चुकी है। इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस का कहना है कि मामले की जांच की जा रही है।
Jharkhand में अब घर बैठे दर्ज करा सकेंगे सन्हा। कुछ दिनों के बाद Jharkhand में सन्हा दर्ज कराने के लिए थाना जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें, सन्हा की पूरी प्रक्रिया डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लाने की तैयारी जोरों पर है। पासपोर्ट गुम हो जाए, ड्राइविंग लाइसेंस या अन्य महत्वपूर्ण दस्तावेज गायब हो जाए तो उसके लिए संबंधित विभागों में थाने की मुहर अनिवार्य नहीं होगी। बता दें, ऑनलाइन सन्हा में मिली रिपोर्ट को ही वैध माना जाएगा। इस पर तेजी से काम भी चल रहा है। वर्तमान में Jharkhand ऑनलाइन एफआईआर सिस्टम पर यह व्यवस्था तो है, लेकिन अब भी थाने की मुहर लगाने की बाध्यता संबंधित कुछ परेशानियां हैं, जिसके चलते यह ऑनलाइन पोर्टल अभी उतना कारगर नहीं है जितना होना चाहिए। Jharkhand में शुरू हुई हाथियों की गणना, गोबर के नमूने से जांच। पलामू टाइगर रिजर्व पीटीआर में हाथियों की गणना का कार्य शुरू हो गया है। Wild life institute of India Dehradun और राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की टीम के सहयोग से पीटीआर के अधिकारी और ट्रैक पूरे मई महीने में हाथियों की गणना करेंगे। बता दें, कैमरा ट्रैप व गोबर से हाथियों की गणना की जा रही है। बाघों की गणना की तर्ज पर पहली बार हाथियों की डीएनए आधारित गणना हो रही है। एक एक हाथी की डीएनए प्रोफाइलिंग होगी। पीटीआर के साथ ही Jharkhand के दलमा अभ्यारण्य में भी हाथियों की गणना हो रही है। Jharkhand में हृदय रोगियों का सरकार करा रही है निःशुल्क ऑपरेशन। हृदय रोग से पीड़ित व्यक्तियों के लिए राज्य सरकार सामने आई है। सरकार की ओर से हृदय रोगियों का निःशुल्क ऑपरेशन का योजना शुरू किया गया है। शनिवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से 25 रोगियों का निबंधन करके Ranchi भेजा गया। बता दें, civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने सभी मरीजों को सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी दी है। मरीजों को बताया गया है कि ऑपरेशन का सभी खर्च सरकार उठा रही है। शनिवार को सिविल सर्जन कार्यालय से सभी मरीजों को बस से Ranchi के लिए रवाना किया गया। मरीजों के लिए निःशुल्क परिवहन के अलावा भोजन की भी व्यवस्था की गई है। कर्नाटक में कांग्रेस की जीत से उत्साहित झामुमो का इशारा। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की शानदार जीत और भारतीय जनता पार्टी की करारी हार को लेकर झामुमो के केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने भाजपा पर निशाना साधते हुए इशारों में बजरंग दल की तुलना आतंकवादी और उद्दंड संगठन से कर दी है। इसके अलावा उन्होंने बंगला महोत्सव में राज्यपाल के न आने और भाजपा द्वारा उनके सम्मान को ठेस पहुंचाने जैसे मुद्दों पर भी बात कही है। दरअसल कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की शानदार जीत और भारतीय जनता पार्टी की करारी हार से महागठबंधन के दल भी उत्साहित हैं। Jharkhand में कांग्रेस और राजद के साथ महागठबंधन की सरकार चल रही पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा भी भाजपा की हार से उत्साह में है। नियोजन नीति को लेकर छात्रों का आंदोलन जारी, एक महीने तक रखेंगे अपनी मांग। नियोजन नीति को लेकर छात्रों का आंदोलन थमने का नाम नहीं ले रहा है। सरकार की नियोजन नीति के खिलाफ एक बार फिर छात्रों ने आंदोलन तेज करने की घोषणा की है, जिसके तहत अगले एक महीने तक चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। वर्तमान में साठ चालीस नियोजन नीति को लेकर हकमार बताते हुए छात्रों ने 10 मई से 11 जून तक महाजन आंदोलन का ऐलान किया है। इसके तहत पहले चरण में 10 मई से 25 मई तक Jharkhand के सभी विधायक और सांसदों से छात्र ज्ञापन सौंपकर उनके लिखित समर्थन मांग रहे हैं।
वहीं दूसरा चरण में 26 मई से 6 जून तक चलेगा। इसमें जन जागरण महाअभियान चलाया जाएगा, जिसमें छात्र नगाड़ा बजाकर राज्य भर में सखुआ का पत्ता घुमाकर सरकार के इस नियोजन नीति का विरोध करेंगे। तीसरे और अंतिम चरण में छात्रों ने 9 जून से 11 जून तक Jharkhand के सभी प्रखंड और जिला मुख्यालय में पहले दिन यानी 9 जून को मसान जुलूस निकालकर और 10 और 11 जून के Jharkhand बंद को सफल बनाने का आह्वान करेंगे। Jharkhand की बेटियां हॉकी के फाइनल में। राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand की टीम ने फाइनल में पहुंचकर पदक पक्का कर लिया है। बता दें, राउरकेला में शनिवार को खेले गए सेमीफाइनल में Jharkhand की टीम ने यूपी को पेनल्टी शूट आउट में दो एक से हराया है। Jharkhand की गोलकीपर गंगी बारला ने पेनल्टी शूट आउट के शानदार चार गेंद रोककर Jharkhand की जीत में अहम भूमिका निभाई। पेनल्टी शूट आउट में Jharkhand की जमुआ और स्वीटी ने गोल किए हैं। मैदानी खेल के दौरान दोनों ही टीमों दो दो गोल की बराबरी पर रही है। धन्यवाद।